Yes children, तो अब हम देखेंगे कि types of flower on the basis of the ovary. Ovary, the of the position of the ovary, we are, uh, we can divide the flower or as the hypogynous, perigynous and the epigynous. अब हम देखेंगे कि कैलिक्स की, करोला की, स्टेमिन की position with respect to the ovary. मैं लिख देती हूँ, हम किस तरीके से इसको देखेंगे। The position, the position of calyx, corolla and stamen, ये तीन वॉल्स की पोजीशन देखेंगे with respect, with respect, with respect to ovary, with respect to ovary. Ovary की रेस्पेक्ट में हम कैलिक्स की, करोला की, स्टेमिन की पोजीशन को देखेंगे। And with respect to the ovary we decided और we can differentiated this type of flower in the hypogynous, epigynous and perigynous. अब ओवरी हाइपोगाइनस में क्या होता है, इन इसमें क्या होता है, ओवरी is superior. ये सुपीरियर मतलब कि सबसे ज़्यादा बहुत अच्छी नहीं है, इसका मतलब ये नहीं है। सुपीरियर मतलब कि पोजीशन ओवरी की ऊपर है एंड the जो थैलेमस पे पोजीशन है वो ओवरी ऊपर है और जो बाकी चीज़ें हैं, बाकी चीज़ें क्या, कैलिक्स, करोला एंड स्टेमिन, वो ओवरी के नीचे की साइड से निकल रहे हैं। It is this condition when the ovary is superior and the other parts or other whorl of a flower is, uh, produced or are found below the ovary, it is called the, it is called the hypogynous condition. Gynoecium has highest, highest position while other parts situated below. Ovary is superior, इसका मतलब कि gynoecium is on highest position, highest position पे क्या है, गाइनेशियम है, while other part, while other parts are situated below it, इसके नीचे पाए जाते हैं। क्या कौन कौन से पार्ट है, कैलिक्स, करोला एंड एंड्रोशियम है, ये तीन पार्ट है। ओके, मैं इसका डायग्राम बना के दिखा दूं आपको। आ, बच्चों, इट इज ए थैलेमस। देखिए ये थैलेमस है, आप जानते हैं, it is a pedicel and it is thalamus. अब थैलेमस में ओवरी की पोजीशन It is ovary, ये है ovary, okay, it is ovary. और जो बाकी चीज़ें हैं मैं दूसरे कलर से बताती हूँ। और जो बाकी चीज़ें हैं, बाकी चीज़ें मतलब कि ये petal, these are the petal, और इसके बाद पेटल सेपल और बना दें ग्रीन कलर से तो अच्छा लगेगा। ग्रीन कलर, ग्रीन कलर से these are the sepal, ये सेपल हैं, okay, these are the sepal, ये सेपल हैं और these are the petal. और हम क्या बनाएंगे इसके बाद, हाँ इसके वो बनाएंगे इसका स्टेमिन, स्टेमिन, ये स्टेमिन निकल रहे हैं, these are the stamen, okay. अब बताइए मुझे कि कहाँ से निकल रहे हैं, नीचे से आ रहे हैं, सभी नीचे से आ रहे हैं, ये सभी चीज़ें नीचे हैं, ओवरी की पोजीशन ऊपर है, इसको और ऊपर बनाते हैं हम ओवरी को थोड़ा सा, तो आपको मालूम पड़ेगा कि मैं क्या कहना चाह रही हूँ। It is the ovary, this is the ovary, और ये सब चीज़ें नीचे हैं, ओके। अब समझ आ गया ये क्या है, it is the ovary, ये है ओवरी और इसकी पोजीशन ऊपर है। दिस, ये क्या है, पेटल है, ये नीचे हैं, ये क्या है, सेपल, ये भी नीचे हैं, ये क्या है, स्टेमिन, ये भी कहाँ से ओरिजिन हो रहे हैं, ओवरी के नीचे से, है ना। तो position of ovary is superior, यही मेरे कहने का मतलब है। Gynoecium is on the highest position while other parts are situated below it. It is called the, क्या है ये, सुपीरियर ओवरी और हाइपोगाइनस फ्लावर्स, हाइपोगाइनस ओवरी कहिए, फ्लावर्स कहिए, ओके। अब हम इसके एग्जाम्पल देखेंगे बच्चों, इसका एग्जाम्पल बहुत इजी है, ऐसे याद रखिए, B M C, B M C से मतलब बी से ब्रिंजल, ब्रिंजल, एम से क्या है, मस्टर्ड, सी से चाइना रोज जिसे गुड़ैल कहते हैं, ये इसके एग्जाम्पल है, ओके। इसको ऐसे याद करिए, बिल्कुल याद हो जाएगा आपको। अब चलते हैं हम एपिगाइनस की तरफ कि एपिगाइनस में, आ, एपिगाइनस नहीं सॉरी पेरीगाइनस, पेरीगाइनस फ्लावर्स में ओवरी कैसी होती है। इसमें gynoecium present in the centre and other part present at the rim of the thalamus. इसमें क्या होता है, पहले हम थैलेमस बना लेते हैं और लिखेंगे बाद में, पहले आप डायग्राम से समझिए। It is a thalamus, okay. अब क्या है, थैलेमस पे सबसे पहले हम क्या करते हैं कि ओवरी बना देंगे। Gynoecium present in the centre and other part present at the rim. ये है ओवरी, इट इज ओवरी, It is the ovary. ये कहाँ पे है? थैलेमस पे है। पूरा पूरा थैलेमस को इसने क्या किया है? कवर कर लिया है। ओके, ओवरी ने पूरे थैलेमस को कवर कर रखा है, है ना। अब हम देखते हैं जो इसका ये साइड बचे, ये वाली साइड बची इसकी थैलेमस की, थैलेमस की थोड़ी सी साइड ये बच रही है और थोड़ी साइड इसमें बच रही है। तो सेंटर में क्या है? सेंटर में तो ओवरी आ गई, सेंटर में ओवरी आ गई, while the other parts are present at the rim, rim of the thalamus. मतलब कि ये है, क्या है ये आपके, आ, कैलिक्स। और इसके बाद हम ये बना रहे हैं, पेटल बना रहे हैं। These are sepal and these are the stamen. ये क्या है? स्टेमिन। ओके, तो जो रिम है उस रिम पर प्रेजेंट होते हैं other part, while the ovary is present at the middle. Middle part पे केवल ओवरी रहती है, बस केवल इसकी थैलेमस के रिम पे ये पेटल वेटल लगे हुए होते हैं। It is called the perigynous. मतलब कि ना तो वो नीचे है थैले, मतलब अदर पार्ट से, कैलिक्स से, करोला से, एंड्रोशियम से ना तो वो नीचे है ना वो ऊपर है, मतलब कि वो बीच में है, बट उसने थैलेमस को कवर कर रखा है। और जो चीज़ें बाकी जगह छूटी हुई है थैलेमस की, वहाँ से सेपल, पेटल और स्टेमिन निकल रहे हैं। This kind of ovary is called the perigynous, perigynous ovary. Okay, ये मैं लिख दूं, gynoecium present at the centre, gynoecium present at the center, while other parts are present on the rim of thalamus. Rim of thalamus पे present है। इसकी एग्जाम्पल, इसकी एग्जाम्पल तो वही है, एग्जाम्पल में, उम, प्लम, रोज, पीच, या इसको हम ऐसे लिखेंगे P P R, double P R, P P P P R. इसको हम क्या लिखेंगे? Plum, peach and rose, plum, peach and rose. Rose में इस टाइप की क्या होती है? पी पी आर याद रखिए, पी पी आर किसमें? पी से ही क्या है हमारा? पेरीगाइनस है, और पी ही पी इसमें दिख रहा है, दो बार तो पी आ गया, ये पी पी आर है, पेरीगाइनस, पी पी आर। एग्जाम्पल कैसे याद रखेंगे? पेरीगाइनस का एग्जाम्पल क्या है? पी पी आर है। पी पी आर मीन्स कि प्लम है पीछे रोज है, पी पी आर है। पी से पेरीगाइनस, पी से प्लम, पी से पीच, आर से रोज। क्लियर? बीएमसी मैंने याद करा दिया आपको। Example brinjal, और मस्टर्ड, एंड सी से चाइना रोज। अब हम चलते हैं एपिगाइनस की तरफ। एपिगाइनस में totally, uh, ovary totally enclose by thalamus. इसमें थोड़ा सा फर्क है। यहाँ मैं लिखती हूँ ओवरी, ओवरी लिखूँ या गाइनेशियम एक ही चीज़ है। Okay, ovary is totally enclosed by the thalamus. Thalamus इसको पूरा कवर करके अपने अंदर ले लेता है। इट इज कॉल्ड द क्या called epigynous. The other part present above the ovary. और जो दो बाकी के पार्ट होंगे, other part, other parts are present above, इससे ऊपर ही तो होंगे, above the ovary, above the ovary होंगे, क्योंकि ओवरी को तो थैलेमस ने अपने ऊपर या अपने अंदर समेट लिया है। सो इट इज कॉल्ड द, ये सुपीरियर है, it is the inferior, it is the inferior ovary, inferior ovary. ये कौन सी ओवरी होती है? It is the inferior ovary. अभी मैं डायग्राम बना के दिखाऊंगी। इसका जो एग्जाम्पल है गोवा एंड कुकुम्बर, एग्जाम्पल इसके हैं गोवा एंड कुकुम्बर। ओके, इसको मैं अलग से बनाऊं डायग्राम, कलरफुल बनाते हैं। चलिए, हम्म, थैलेमस बनाएं पहले, पहले थैलेमस, थैलेमस बनाते हैं पहले, फिर हम इसको इट इज द थैलेमस, है ना। थैलेमस बना लिया हमने। अब हम इसको, ये जो थैलेमस होगा ऐसे नहीं, और बिल्कुल एनक्लोज्ड कर लेता है ये ओवरी को, इस लाइक दिस, इस तरीके से बनाइए, है ना। और भी इसको क्या बनाना पड़ेगा, और भी हमें अंदर लेना पड़ेगा, क्योंकि ये पूरी ओवरी को अंदर कर लेता है। ओके, ये मैं रब कर दूँ इसको इन्फीरियर ओवरी। ये एपिगाइनस है, ये तो आपको मालूम है, अभी मैंने पढ़ा है। It is the epigynous. Okay, अब केवल इसकी नेक ही बाहर रहेगी और बाकी ओवरी इसके अंदर आ गई। बाकी ओवरी क्या हो गई, इसके अंदर आ गई। It is the ovary, it is the neck, है ना। अभी क्या हुआ, थैलेमस ने इसको पूरा इनक्लोज कर लिया ओवरी को। अब और बाकी चीज़ें जो इसके पेटल वगैरह होंगे, पहले तो सेपल बनाए ना, सेपल रेड कलर बाद में, red is my favourite colour ना, तो मेरे हाथ में बार बार रेड कलर ही आता है। ओके, तो अब इसके बाद हम इसके पेटल बनाएंगे। देखिए कितना अच्छा फ्लावर बना है। मैंने आपके लिए थोड़ा सा कमेंट्स किया करिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करवाइए और करिए। इसके बाद मैं बहुत पेन लेके आपको एक एक चीज़ बता रही हूँ, कितनी जल्दी हमारा फ्लावर बना है। इसके बाद रेड कलर से बना है स्टेमिन, ये ब्लू से बनाते हैं। चलिए ओके, अब ये है स्टेमिन इसके, ये स्टेमिन है, एक या दो ही बना रही हूँ, these are the stamen. अब देखिए ओवरी क्या है, ओवरी है हमारी inferior, inferior ovary, inferior ovary है। And the other parts, other parts वो है calyx, corolla and androecium are present at the upper side of the ovary. So it, this kind of ovary is called the, ये क्या है, एपिगाइनस ओवरी। ये क्या है, इंफीरियर ओवरी और एपिगाइनस ओवरी, एपिगाइनस ओवरी। ओके, और इसके एग्जाम्पल मैंने आपको बता ही दिए, गुआवा एंड कुकुम्बर है। तो बच्चों इतना समझ आया। अब हम आगे चलेंगे, हमारा जो आगे का होगा अब देखेंगे हम, ये सब चीज़ें हो गई, फ्लावर को देख लिया। अब हम चलेंगे सबसे पहले आउटर वर्ल्ड पे। आउटर वर्ल्ड हमारा कौन सा होता है, पहला होता है कैलिक्स। तो हम कैलिक्स के बारे में पढ़ा। We are talking about the calyx, the outermost whorl of the flower. Flower का जो सबसे बाहर का वर्ल्ड होता है, it is called the calyx. And the group of sepals are present. जब हम इनके, इनके बारे में, इनकी लीफ के बारे में बात करते हैं, then it is called the sepal and a group of sepal is called the calyx and it is the outermost whorl. ये वही है आउटर, आउटरमोस्ट वर्ल्ड। और क्या है, group of sepals, group of sepals and generally green in colour. ये ग्रीन इन कलर होते हैं एंड प्रोटेक्ट क्या करते हैं, ये प्रोटेक्ट करते हैं, प्रोटेक्ट द फ्लावर। ये मैं शॉर्ट में लिख रही हूँ, protect the flower and, uh, and in bud stage, and in the bud stage, bud stage में एंड मत करिए, protect the flower in the bud stage. Bud stage में ये, uh, फ्लावर को प्रोटेक्ट करते हैं। ओके, और ये क्या होते हैं, लीफ लाइक, uh, स्ट्रक्चर होते हैं, group of sepal outer most, ये लिख देती हूँ leaf like structure, leaf like structure. अरे यार इतना तो सब तुमने पढ़ा हुआ होगा ना, लीफ लाइक स्ट्रक्चर है, ये भी छोटी छोटी चीज़ें लिखनी पड़ रही है मुझे इन द बड स्टेज। अब हम देखते हैं कि इसका ये भी दो तरीके के होते हैं, पहले देख लेते हैं two kind of, uh, calyx आते हैं। एक तो होते हैं गैमोसेपलस, गैमोसेपलस, और एक होते हैं पॉलीसेपलस। एक होते हैं गैमोसेपलस, सॉरी, एक होते हैं गैमोसेपलस और एक होते हैं पॉलीसेपलस। गैमोसेपलस में when the sepals are united, जब सेपल्स आपस में एक दूसरे से जुड़े होते हैं, व्हेन, और इसमें when sepals are free, जब ये फ्री स्टेज में होंगे then it is called the polysepalous, है ना। तो ये कंडीशन किसमें होती है, ये फिर से डायग्राम बना कर चलिए दिखा देते हैं आपको। सेपल और पेटल्स दोनों, आ, पहले तो हम अभी सेपल्स की बात कर रहे हैं। व्हेनेवर ये फ्लावर आप समझ रहे हैं ना, पर्पल कलर के फ्लावर्स होते हैं। When the sepals are united, sepals are united, ये तो फ्लावर है। अब हम सेपल बनाते हैं, these are the sepal, ये आपस में क्या है, जुड़े हुए हैं। व्हेन सेपल्स जो हैं, these are the sepals united, जब ये आपस में जुड़े हुए हैं then it is called the gamosepalous. Okay, gamosepalous. अब हम देखते हैं, ये तो गैमोसेपलस, अब पॉलीसेपलस। पॉलीसेपलस में जो लाइक दिस, ये वन टू थ्री एंड फोर, ये क्या है, सेपल्स हैं। मैं ग्रीन कलर से इसीलिए बना रही हूँ जिससे कि आपके समझ आए। ये देखिए, ये सेपल्स फ्री हैं, so it is called the polysepalous, and ये सेपल्स यूनाइटेड हैं, so it is called the gamosepalous. और इसके एग्जाम्पल, एग्जाम्पल की ज़रूरत है, मस्टर्ड, ये तो इसका है एग्जाम्पल। मस्टर्ड के फ्लावर जो होते हैं ना, उसमें आप देखिए ये कंडीशन होती है। और धतूरा इसका एग्जाम्पल है, धतूरा। ओके, ये तो हो गया हमारा on the basis of calyx. अब हम देखते हैं on the basis of corolla, second whorl of a flower. Second whorl flower का जो होता है ना, उसको अब हम देखते हैं कि on the basis of corolla, on the basis of corolla, है ना, कोरोला आ गया, कोरोना नहीं corolla, type of flower on the basis of corolla. अब इसमें क्या होते हैं, इसमें भी वही चीज़ होते हैं, composed of petals usually slightly coloured. अच्छा, ये जो होते हैं इसमें, इसको हम कहेंगे पेटल्स। अभी हम क्या बोल रहे थे कैलिक्स में, सेपल्स, यहाँ बोल रहे हैं हम पेटल्स, है ना। पेटल्स आर ब्राइट कलर, ये ब्राइट कलर होते हैं, ग्रीन कलर नहीं होते, ब्राइट कलर और कलरफुल, कलरफुल होते हैं, है ना, always colourful to attract the insect for the pollination, है ना। और इसके बाद क्या होता है कि ये तो होते ही ब्राइट कलर के होते हैं, अट्रैक्ट, हाँ, कोरोला में भी यूनाइटेड, ये भी क्या हो सकते हैं, यूनाइटेड भी हो सकते हैं और फ्री भी हो सकते हैं। तो इस उसमें हमने कहा था सेपल था, तो जब whenever the sepals are united then we are calling it gamosepalous, whenever the sepals are in free condition और free stage then we are calling it क्या, पॉलीसेपलस। अब हम इसको कोरोला को हम पेटल्स बोलते हैं, तो एक तो होगा गैमोपेटलस, एक तो होगा गैमोपेटलस और दूसरा क्या होगा उसी तरीके से पॉलीपेटलस, ये भी एक होगा, अ, गैमोपेटलस। गैमोपेटलस कब होगा, when corolla are in united, united condition, जब ये यूनाइटेड कंडीशन में होंगे, व्हेन और व्हेन कोरोला, व्हेन कोरोला, हाँ व्हेन कोरोला कहीं नहीं, when petals, when petals are free in stage, free stage में है, यहाँ भी हम व्हेन कोरोला नहीं करेंगे, इसको हम क्या करेंगे, when petals, when petals are united condition then it is called the gamopetalous. When the petals are क्या है, when petals are free then it is called the corolla may be funnel shaped, bell shaped, ये तो सब होता ही है। अब इसमें गैमोसेपलस और गैमोपेटलस, गैमोपेटलस, इसमें गैमोपेटलस में पेटल्स देख लीजिए, ये यहाँ पर है ना, These petals, petals are united, ये यूनाइटेड हैं और एक bell shape structure is formed there, it is called the polygamopetalous. जब ये यूनाइटेड हैं पेटल्स, और इसमें क्या होगा, when the petals are free in condition then it is called the polypetalous. Is it clear? अब हम आगे चलेंगे, एस्टिवेशन लेते हैं। ओके।